इस हफ्ते Ye Desh Hai Hamara में हम बात करेंगे UttarPradesh की। आप लोग जो कहते थे तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार, अब आप कह रहे हैं सत्ता के लिए सब स्वीकार।
ये हम पर लागू नहीं है, सब पर लागू है ये।
ब्राह्मणों के बच्चों को उठाया गया और फेक एनकाउंटर कर दिया गया।
क्या ठोक दो ये संत की भाषा हो सकती है?
आप कल्पना कर सकते हैं कि बहुजन समाज पार्टी में कोई ब्राह्मण मुख्यमंत्री बन सकता है क्या? समाजवादी पार्टी का कोई मुख्यमंत्री ब्राह्मण हो सकता है क्या?
ये सब जानते हैं कि मुसलमान के बिना सरकार नहीं बन सकती।
तो आप में भारतीय जनता पार्टी में अंतर रह गया?
तो संविधान पे भरोसा क्या आपको?
अरे वो हिंदू की बात करके उनको परेशान कर रहे हैं, आप मुसलमान की बात करके उनको परेशान कर रहे हैं।
आपको
आप देख रहे हैं Ye Desh Hai Hamara amish devgan के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh Hai Hamara. इस हफ्ते Ye Desh Hai Hamara में हम बात करेंगे UttarPradesh की और खास तौर पर UttarPradesh के चुनावों की सुगबुगाहट से पहले जिस तरह से ब्राह्मणों को लुभाने की कोशिश हो रही है। याद करिए, एक दौर था जब मायावती की पार्टी पर आरोप लगता था कि इनका नारा है तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार, लेकिन अब वही पार्टी ब्राह्मण सम्मेलन कर रही है। ओवैसी साहब की पार्टी कह रही है कि मुसलमान इस बार मुख्यमंत्री बनेगा UttarPradesh का। लेकिन क्या वाकई जातियों में UttarPradesh के चुनाव को बांटा जा रहा है? इसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को होगा। इस हफ्ते Ye Desh Hai Hamara में इस पर होगी हमारी सीधी बात और मेरे साथ कई दिग्गज जुड़ेंगे इस चर्चा में। और आज Ye Desh Hai Hamara में इसी पर हम करेंगे बहस।
यहाँ अपर caste समाज में से खासकर ब्राह्मण समाज तो बहुत ज़्यादा दुखी है।
ब्राह्मण समाज को भी अब उसका मान सम्मान स्वाभिमान लौटाने का वक्त आ गया है।
तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार। बीएसपी पर एक दौर में यह नारा लगाने का सियासी आरोप जमकर लगता है, लेकिन जब सोशल इंजीनियरिंग का गणित बदला तो 2007 में उनका नारा भी बदल गया। नया नारा था, हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है। दूसरा नारा था, पंडित शंख बजाएगा, हाथी बढ़ता जाएगा। और सोशल इंजीनियरिंग के इस नए फॉर्मूले का मायावती को फायदा भी जोरदार हुआ। 2007 के विधानसभा चुनाव में बीएसपी ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। तो क्या अब एक बार फिर मायावती की पार्टी सियासी संजीवनी के लिए इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल कर रही है?
मायावती ने कहा था कि पूरे यूपी में 23 जुलाई से ब्राह्मण सम्मेलन का आयोजन होगा। हालांकि अब इस ब्राह्मण सम्मेलन का नाम बदलकर प्रबुद्ध वर्ग संवाद सुरक्षा सम्मान विचार गोष्ठी कर दिया गया है। बीएसपी के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा इस कार्यक्रम की कमान संभाल रहे हैं। शुरुआत अयोध्या से की गई है, जहां सतीश चंद्र मिश्रा ने ब्राह्मणों के मुद्दे पर योगी सरकार को घेरा।
ब्राह्मण समाज के लोगों से हमारा ये आह्वान है कि जिस तरीके से 400 से ज्यादा हत्याएं इस सरकार में हो चुकी हैं, एनकाउंटर हो गए, मार दिए गए लोग, उसका संज्ञान में लेने का काम करिए। गाड़ी फिसल गई और निकले और शूट आउट कर दिया, साल भर हो रहा है, कोई अता पता नहीं है। इस तरीके से लखनऊ के अंदर जो कैपिटल है, दो वर्ष पहले तिवारी उसको किस तरह से रोक करके गाड़ी में, अपनी गाड़ी में जा रहा था, उसके गोली मार दी।
इससे पहले यूपी में एंट्री मारते ही ओवैसी 19 प्रतिशत वाला दांव खेल चुके हैं और अब मायावती की पार्टी 12 से 13 परसेंट वाले ब्राह्मण समुदाय पर हाथ आजमा रही है। हालांकि यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ कह चुके हैं, बेहतर कानून व्यवस्था और विकास के दम पर बीजेपी फिर से 2017 वाला करिश्मा दोहराने जा रही है।
2022 का चुनाव योगी आदित्यनाथ के लिए कितनी बड़ी, जिसे कहते हैं, परीक्षा होगी?
देखिए, 2022 में भारतीय जनता पार्टी UttarPradesh के अंदर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी, 2017 के इतिहास को दोहराएगी।
अखिलेश यादव पहले ही यूपी के हर जिले में भगवान परशुराम की प्रतिमा लगाने का ऐलान कर चुके हैं। उधर यूपी में बड़ा ब्राह्मण चेहरा माने जाने वाले जितिन प्रसाद कांग्रेस छोड़कर बीजेपी का दामन थाम चुके हैं। तो क्या 12 परसेंट ब्राह्मण वोट के लिए सोशल इंजीनियरिंग की लड़ाई शुरू हो चुकी है?
और अब विश्लेषण सत्ता के लिए सब स्वीकार का विश्लेषण सुनिए। तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार के नारे को लेकर बीएसपी पर सियासी वार लगातार होता रहा है। भारतीय जनता पार्टी हो, सपा हो, इस विषय पर वार करती रही है। 2007 आते आते 13 परसेंट वोट बैंक वाले ब्राह्मण समाज पर बीएसपी का रुख जो है वो अब बदला है। 2007 में मायावती की पार्टी का नारा था, पंडित शंख बजाएगा हाथी बढ़ता जाएगा, ब्रह्मा विष्णु महेश है, हाथी नहीं गणेश है। यह भी एक नारा लगा 2007 के अंदर, जिसके बाद मायावती सत्ता पे काबिज हुई। सियासी संजीवनी के लिए दलित ब्राह्मण वोट बैंक का समीकरण बनाने की पूरी तैयारी है। यानी कुल मिलाकर दलित ब्राह्मण के वोट बैंक के साथ अगर मुसलमान वोट मिलेगा तो मायावती की 2007 में भी सत्ता में एंट्री इसी वजह से हुई थी, और अगर 2022 में मायावती जीतेंगी तो इसी कारण जीत सकती हैं। यह उनकी पार्टी को और उनके स्ट्रैटेजिस्ट को पता है। मैं बढ़ता हूं आगे। अखिलेश यादव का यूपी के हर जिले में परशुराम की मूर्ति लगाने का ऐलान है।
भगवान परशुराम की मूर्ति लगाने का ऐलान है। यूपी में कांग्रेस का बड़ा ब्राह्मण चेहरा जितिन प्रसाद अब बीजेपी के साथ आ गए हैं और हो सकता है मंत्रिमंडल में उनको जगह भी मिल जाए जो मंत्रिमंडल विस्तार होगा। क्या MY, ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, MY is equal to Muslim Yadav, MD is equal to Muslim plus Dalit के साथ अब ब्राह्मण समुदाय पर फोकस है। परशुराम की मूर्ति, ब्राह्मण सम्मेलन, कुल मिलाकर कहानी है सत्ता में आने की, और इसीलिए तिलक तराजू और तलवार सत्ता के लिए सब स्वीकार। कहां से शुरू हुई थी कहानी? मेरे साथ बात करने के लिए आज की चर्चा में तमाम लोग हैं। मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रेम शुक्ला साहब हैं, इन्हें बधाई। जगत प्रकाश नड्डा ने इन्हें दोबारा प्रवक्ता नियुक्त किया है राष्ट्रीय स्तर पर। मेरे साथ सुनील यादव जी इस चर्चा में जुड़ रहे हैं, उनका अभिनंदन है। समाजवादी पार्टी के नेता हैं, एमएलसी हैं। मेरे साथ सुधीर भदौरिया है, बहुजन समाज पार्टी के वरिष्ठ नेता, आपका स्वागत है सर। मेरे साथ असीम वकार साहब हैं, ओवैसी साहब की पार्टी के उत्तर प्रदेश के चेहरे हैं, आपका भी अभिनंदन है, यानी प्रवक्ता है। आप तमाम लोगों का स्वागत है और मेरे साथ इस चर्चा में जुड़ेंगे आचार्य प्रमोद कृष्णम भी, जो कि प्रियंका गांधी के एडवाइजर है, कांग्रेस के सीनियर लीडर है। आप तमाम लोगों का स्वागत है। लेकिन आज की चर्चा की शुरुआत प्रेम शुक्ला मैं आपसे करना चाहता हूं। एक तरफ सुनील यादव है, जो मैं दृश्य इस समय अपने वीडियो वॉल पे देख रहा हूं, एक तरफ सुधीर भदौरिया है, दोनों की नजर ब्राह्मण पे फंस गई है या फिर आपको फंसा दिया है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अमीश जी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के सूत्र पर काम करती है। अब सबका विकास में ब्राह्मण भी आ जाएगा, क्षत्रिय भी आएगा, वैश्य भी आएगा, दलित भी आएगा, आदिवासी भी आएगा, महिलाएं भी आएंगी, युवक भी आएंगे, सारे लोगों का विकास होना, अल्पसंख्यक भी आएगा उसमें। लेकिन कुछ लोगों को जिन्होंने जो है बहुजन समाज पार्टी के बारे में आपने साफ तौर पर बताया कि उनका नारा क्या हुआ करता था, जब D S four Bahujan Samaj party के पहले का जो उनका संगठन हुआ करता था उसके नारे क्या हुआ करते थे। समाजवादी पार्टी के कार्यकाल को भी लोगों ने देखा है, जब एक मुख्यमंत्री जी स्पष्ट तौर पर कहा करते थे कि ब्राह्मणों का काम नहीं करना, इस तरह की खबरें भी प्रकाशित हुआ करती थी, इस तरह के इंस्ट्रक्शन भी हुआ करते थे, और जाति विशेष के लोग ही सारे थानों में नियुक्त हुआ करते थे। पीसीएस की परीक्षा में एक जाति विशेष के लोग ही उत्तीर्ण हुआ करते थे। राहुल गांधी की जो है नीतियां हर कोई जानता है कि चुनाव के समय वो जनेऊ कोर्ट के ऊपर उनका आ जाता है।
नहीं नहीं, राहुल गांधी जी ने ऊपर डाल रहे हैं, विषय वो नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी किसी एक जाति, किसी एक गोत्र,
मैं आपसे सवाल बहुत सीधा पूछ रहा हूं कि सुनील यादव की पार्टी ने और सुधीर भदौरिया की पार्टी ने आपको फंसा दिया है ब्राह्मण वाले फेर में।
जी। जी। जी।
तीस सेकंड में इसका जवाब दे दीजिए, मेरे सवाल का जवाब तो आ जाए, फिर चर्चा को मैं आगे बढ़ाता हूँ।
नहीं नहीं उनका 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 प्रयास हो सकता है, उनका प्रयास हो सकता है, लेकिन मैं जो स्वयं ब्राह्मण हूँ और मैं ब्राह्मण जाति का जो टेस्ट है वो समझता हूँ भली भांति।
जी।
हम राष्ट्रवाद, विकास, मानवता का विकास, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, इन सारे मुद्दों पर खड़े होते हैं। ब्राह्मण कभी भी जो है जाति की संकीर्णता में नहीं बनता है और UttarPradesh की जो जनता है वो जाति की राजनीति को दे सक, देख चुकी है। तीन दशकों तक जिस तरह से विभाजनकारी जाति राजनीति का शिकार UttarPradesh हुआ था, उससे 2014 दो, दो और 2017 में मुक्ति मिली है।
ठीक है,
अब वह फिर उसी जंजाल में नहीं फंसना चाहेगा।
ठीक है, मेरे साथ सुधीर भदौरिया साहब हैं, उनका रुख करता हूं मैं। सुधीर भदौरिया, भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हम इस बारी किसी जाल में फंसने नहीं वाले। अखिलेश यादव साहब के जाल में तो पूरी बसपा फंस गई थी जब चुनाव आपने साथ लड़ा, उसका रिजल्ट भी आप लोगों ने देख लिया। लेकिन अखिलेश यादव का तो बड़ा दावा है, वो कहते हैं कि वो भगवान परशुराम की मूर्ति हर जगह लगा देंगे। लेकिन आप लोग जो कहते थे तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार, अब आप कह रहे हैं सत्ता के लिए सब स्वीकार।
देखिए, एक चीज समझ लीजिए, इस समय जो चुनाव हो रहा है देश के अंदर, इसकी पृष्ठभूमि भी समझने की जरूरत है और आज की चुनौतियां भी समझने की जरूरत है। आज की इस पृष्ठभूमि में आपको ये मालूम है जिस प्रकार से ये सबका साथ सबका विकास का नारा देने वाले लोग देश को कहां ले गए हैं। हमारे यहाँ जो इन्होंने दो-दो करोड़ रोजगार हर साल देने का वादा किया था, दसियों करोड़ नौजवान बेरोजगार आज UttarPradesh और देश की सड़कों में भटक रहे हैं। इसी प्रकार किसान दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे हुए हैं, मांग कर रहे हैं एक वर्ष से, कितने सैकड़ों किसान मर गए हैं कर्ज के अंदर। मैं ये कहना चाहता हूं, बहुजन समाज पार्टी ने पिछले 30 वर्षों में हर बार UttarPradesh में दिखाया है, चार बार बहन मायावती जी को मुख्यमंत्री बनाकर कि हम एक बड़ी ताकत हैं। जहां तक आपका यह प्रश्न है सब कुछ स्वीकार, सब कुछ स्वीकार, तो उसका भी सुन लीजिए।
नहीं आपकी जी सर,
जब बीजेपी को जरूरत मिलती है, देखिए एक सेकंड के लिए बस मैं पांच सेकंड में खत्म करूंगा।
आप पंद्रह सेकंड ले लीजिए।
बहुजन समाज पार्टी पर तो आपने उंगली उठाई, पर मैं ये पूछना चाहता हूं, जब भारतीय जनता पार्टी को जरूरत पड़ती है तो मुफ-, महबूबा मुफ्ती के साथ मिलकर भी सरकार बना लेती हैं। जब कांग्रेस को जरूरत पड़ती है तो वो केरल में मुस्लिम लीग के साथ भी और अन्य लोगों को भी आपने देखा है किस प्रकार से कल्याण सिंह जी को किस किस तरह के रंग की टोपी पहनाई गई है, मालाएं पहनाई गई हैं, साक्षी महाराज को राज्यसभा भेजा गया।
आप नेताजी की बात कर रहे हैं।
ये हम पर लागू नहीं है, सब पर लागू है, ये सब पर लागू है।
नहीं नहीं, बिल्कुल सब पे लागू है, लेकिन आपका तो नारा था तिलक तराजू और तलवार, इनको मारो जूते चार, वहां से आप इस पर आ गए।
और हम लोग तो अपने दलित शोषित वंचित समाज को बढ़ाने के लिए कुछ भी करेंगे।
अब तीस सेकंड में इसका जवाब में मैं सपा और कांग्रेस दोनों से जवाब सुनवाऊंगा।
जी नहीं, हम लोगों ने हम लोगों ने कहा इस देश में इस देश में कुछ लोग ऐसी ताकतें रही हैं जो सामंतवादी ताकतें हैं, उन लोगों ने इस प्रकार के जुल्म और अन्याय किए हैं। और जहां तक कानून व्यवस्था है, आपने देखा नहीं हाथरस में क्या हुआ, गोंडा में क्या हुआ, किस तरह से दलितों का उत्पीड़न हुआ।
नहीं, सतीश चंद्र मिश्रा तो कह रहे थे नहीं, सतीश सतीश चंद्र मिश्रा तो जो एनकाउंटर हुआ, जिस विकास दुबे ने आठ आठ पुलिस वालों को मौत के घाट उतार दिया, शहीद कर दिया, उसके बचाव में कह रहे थे गाड़ी पलट जाती है, एक साल हो गया अभी तक कुछ नहीं हुआ।
हम लोगों ने सबको देखिए कानून देखिए देखिए पर उन,
क्या वो चाहते हैं कि विकास दुबे जैसे विकास विकास दुबे जैसे आप, आप, आप शातिर अपराधी का एनकाउंटर नहीं होना चाहिए था? क्या वो चाहते हैं मुख्तार अंसारी पे कार्रवाई नहीं होनी चाहिए?
देखिए,
जवाब दीजिए ना इस बात का। इस पे ब्राह्मण कार्ड क्या है?
हम अपराधियों पर कार्रवाई की बात नहीं करते हैं, हम उनके परिवार में उनकी पत्नी पर भी कार्रवाई होगी, वो भी जेल में बंद रहेंगी।
उन्होंने तो विकास दुबे का नाम लिया।
और पत्रकार जैसे ब्रजेश मिश्रा लोगों को, पत्रकार जैसे ब्रजेश मिश्रा जैसे लोगों को प्रताड़ित किया जाएगा क्योंकि वो विपक्ष की आवाज बन रहे हैं।
देखिए, मुझे लगता नहीं वो विषय है। जी, मैं अब मैं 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 आचार्य प्रमोद कृष्ण, मैं देखिए, मुझे लगता है कि अब किसी पत्रकार का आप यहां पर नाम लेंगे वो तरीका ठीक नहीं है। आप अपनी बात को रखिए, अपनी पार्टी की बात को रखिए, वो महत्वपूर्ण है। मैं रुख करता हूं आचार्य प्रमोद कृष्णम का। आचार्य प्रमोद कृष्णम, हाल तो आपका भी देखा है, आप भी मुस्लिम लीग के साथ चले जाते हैं, आप भी शिवसेना में महाराष्ट्र के साथ चले जाते हैं, आप भी बंगाल में फुरफुरा शरीफ के साथ चले जाते हैं, अजमल के साथ चले जाते हैं असम के अंदर। तो मायावती की पार्टी भी कह रही है, जो कहती थी तिलक तराजू और तलवार डैश डैश डैश, और अब वो कहती है कि तिलक तराजू और तलवार सत्ता के लिए सब स्वीकार करिए मुकाबला।
देखिए amish devgan जी, एक पहलू है कि ब्राह्मण के ऊपर अत्याचार हो रहा है, ब्राह्मण का तिरस्कार हो रहा है, ब्राह्मण का अपमान हो रहा है, ब्राह्मणों के बच्चों का फेक एनकाउंटर हो रहा है, ब्राह्मणों की दुर्दशा है। और दुर्भाग्य की बात यह है कि UttarPradesh के अंदर जो साढ़े चार साल से योगी जी की सरकार है, उनकी इस राज्य में, उनके साम्राज्य में प्रेम शुक्ला जी बैठे हैं, इनका भी हृदय जरूर द्रवित होगा इस बात को लेके कि कई सौ ब्राह्मणों की हत्याएं पिछले चार सालों में हुई हैं। और यहाँ तक कि या इस देश के अंदर अफजल गुरु के भी जुडिशल जुडिशल रिमांड हुआ और याकूब मेमन को भी न्यायिक प्रक्रिया से गुजरते हुए उसको सजा हुई, लेकिन ब्राह्मणों के बच्चों को उठाया गया और फेक एनकाउंटर कर दिया गया, उनको न्यायिक प्रक्रिया से गुजरने का मौका भी नहीं दिया गया। खुशी दुबे जो <clears throat> तीन दिन की ब्याहता थी, उसको उसके हस्बैंड का एनकाउंटर हुआ। माना जा सकता है कि वो अपराधी हो सकता है, मैं अपराधियों के पक्ष में बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन खुशी दुबे का क्या अपराध था ये भी जग जाहिर है कि उसका कोई अपराध नहीं था। वो तो जब ब्याह के आई तो उसने अपने ससुराल के चौखट और दरवाजे नहीं देखे थे।
पर आपका तो पूरा प्लान ही ढा दिया ना, आपका बड़ा ब्राह्मण चेहरा तो बीजेपी उड़ा ले गई।
और
वो कहते हैं कि अगर ब्राह्मणों का कोई कल्याण कर सकता तो बीजेपी कर सकती है।
नहीं नहीं अब अब नहीं नहीं, सवाल ब्राह्मणों का कोई चेहरा नहीं है।
आपका चेहरा तो UttarPradesh के, आपका चेहरा तो UttarPradesh में नसीमुद्दीन सिद्दीकी है, अजय कुमार लल्लू है।
ब्राह्मण शास्त्रों में कहा गया ब्रह्म। अमीश जी, मैं अपनी बात को पूरा कर लूं मैं तो बड़ा आपका आभारी रहूंगा कि ब्राह्मण शास्त्रों में कहा गया है ब्रह्म जानाति सा ब्राह्मणा, जिसे ब्रह्म का बोध हो गया वह ब्राह्मण है। ब्राह्मण कभी जातिवादी नहीं रहा, ब्राह्मण ने कभी दूसरों पर अत्याचार नहीं किया, लेकिन दुर्भाग्य ये है कि ये ब्राह्मणों के लिए संक्रमण काल है। अब सवाल उठता है कि बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी, तो बहुजन समाज पार्टी के आदरणीय भदौरिया जी से बड़े सम्मानित प्रवक्ता हैं वो, और मेरे मैं उनका आदर भी बहुत करता हूं। मैं ये जानना चाहता हूं कि सतीश मिश्रा जी को और बहन मायावती जी को ये कब पता चला कि ब्राह्मणों के ऊपर अत्याचार हो रहा है? चार साल से तो कोई बोला नहीं। अब क्योंकि चुनाव आ रहा है तो उनका हक है पूरा कि ब्राह्मणों को अपने पक्ष में करने के लिए प्रयास करें। अब उन्होंने कहा मैं खुशी दुबे का केस लड़ूंगा, सतीश मिश्रा जी ने ब्राह्मणों का सम्मेलन आयोजित किया जा रहा, लेकिन ये भी बात किसी से छुपी नहीं है कि ब्राह्मणों को मनुवादी व्यवस्था का प्रतीक और मनुस्मृति किसी ने नहीं पढ़ी। बहुजन समाज पार्टी वाले किसी नेता ने, मुझे नहीं लगता कि मनुस्मृति का अध्ययन किया होगा और समाजवादी पार्टी वालों किसी नेता ने मनुस्मृति का अध्ययन किया होगा, लेकिन सबके सब मिलकर मनुस्मृति और मनुवादी व्यवस्था ब्राह्मणों को कोई मौका ही नहीं छोड़ते थे ब्राह्मणों पर हमला करने का। लेकिन अब क्योंकि चुनाव आ रहा है और ब्राह्मणों की जो संख्या है कुल मिलाकर के ब्राह्मणों की उपजातियां भी हैं, वो चौदह परसेंट बैठता है, तेरह चौदह परसेंट बैठता है। ब्राह्मण जो है हिंदुत्व का आधार है, तो बीजेपी को तो ब्राह्मण अगर खिसक गया तो बीजेपी का तो तख्ता ही पलट हो जाएगा। तो इसलिए बीजेपी चाहती है किसी भी कीमत पर कि ब्राह्मणों को अपने साथ रखे। दूसरा, बहुजन समाज पार्टी चाहती है कि ब्राह्मण निरीह है, ब्राह्मण तो असहाय है, ब्राह्मण पर अत्याचार हो रहा, तो इसे प्रलोभन दे के हमारे साथ लिया जाए।
ठीक है, सुधीन भदौरिया जवाब देना चाहते हैं, फिर मैं सुनील यादव आपके पास आता हूं।
समाजवादी पार्टी का भी फर्ज बनता है कि ब्राह्मणों को अपने साथ रखे,
सुधीन भदौरिया, आचार्य जी की बात का जवाब।
लेकिन ब्राह्मण किसके साथ जाएगा ये तो वक्त बताएगा, ये तो
देखिए, मैं ये कहना चाहता
और सुधीन भदौरिया,
ब्राह्मण
हूं, मुझसे
आप
समाज तय करेगा, ना
प्रश्न किया है
लोग घोषणा कर दीजिए, मायावती तो
मैं तय करूंगा ना आप
आचार्य
ढाई
तय करेंगे।
प्रमोद कृष्णन जी ने मुझसे प्रश्न किया है, आचार्य जी ने मुझसे प्रश्न किया है तो मुझे उत्तर देने का अवसर दीजिए।
ढाई साल के फॉर्मूले पे काम करती है, ढाई साल मायावती सीएम होगी, ढाई साल कोई ब्राह्मण का चेहरा बना दीजिए सीएम। बिल्कुल मैं उत्तर देने का अवसर दे रहा हूं, एक सवाल अपना जोड़ रहा हूं कि मायावती तो ढाई ढाई साल का फॉर्मूला बनाती है, तो ढाई साल मायावती जी बन जाए सीएम और ढाई साल ब्राह्मण बन जाए, ऐसा फॉर्मूला लेके आइए आप।
देखिए, आचार्य जी ने प्रश्न किया है, मुझे उत्तर देने का प्रश्न देख, ऐसा है, जब बहन मायावती जी मुख्यमंत्री बनी थी, आपको याद होगा 2007 में हमारे लगभग 46 विधायक जीते थे ब्राह्मण। और मैं ये भी बतला दूं, आचार्य जी बहुत प्रबुद्ध हैं, उनका नाम ही है इस प्रकार का प्रमोद कृष्णन, तो उनमें तो बहुत सारे गुण होंगे। मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि हमारे दर्जनों मंत्री भी बने थे। आज आप देख लीजिए उनकी तुलना में अन्य लोगों की पार्टियों की तुलना में कितनी भागीदारी, हिस्सेदारी मिली, सम्मान मिला, चीफ सेक्रेटरी बना, कितने ज्यादा डीएम एसएसपी नियुक्त किए गए, ये सारे आंकड़े उपलब्ध हैं, आपके लिए भी उपलब्ध हैं सब पर।
एक आंकड़ा तो यह भी है भदौरिया साहब, एक आंकड़ा तो यह भी है कि 2017 में मायावती गिना, गिना रही थी कि मैंने सौ कम तीन या सौ कम एक इतनी टिकटें दी है मुसलमानों के अंदर।
ये इस समय बहस इस पर नहीं है, ये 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 बहस इस समय इस
एक आंकड़ा तो वो भी गिना रही थी। तीन कम सौ, माफ़ करिए, तीन कम सौ एग्जैक्टली मुझे दयाबाग में आ गया, तीन कम सौ इतनी टिकटें दी हमने मुसलमानों को।
जी हाँ, हमने हम देखिए हम हम लोग हम लोग सब
कहा उन्होंने दो दो हज़ार सत्रह में कहा ब्राह्मणों की बात करी थी?
निसंदेह हम लोग सर्व समाज की पार्टी हैं। देखिए, हम उस समय भी दिए थे हमने, और हम सर्व समाज की पार्टी हैं, चाहे मुस्लिम हो, चाहे ब्राह्मण हो, चाहे दलित हो, और चाहे बैकवर्ड क्लास के लोग हों, क्षत्रिय हो, सबकी भागीदारी हम करते हैं।
जी जी जी।
इसीलिए हम कहते हैं सर्व समाज के लिए हम लोग प्रतिबद्ध हैं, कानून व्यवस्था और विकास देंगे।
का जवाब देना चाहता हूं, ओनली टेन सेकेंड।
जी, मैं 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 सीधा मैं मैं सीधा रुख करता हूँ सुनील यादव का।
जी।
आचार्य जी भी कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन सुनील सुनील यादव, बीएसपी का ये जो पॉलिटिकल प्लैंक है, क्या आपको लगता है ये आप पे भी वार है?
जी अमीश। देखिए अमीश जी, समाजवादी पार्टी ये नहीं मानती कि हम पर वार है। हाँ ठीक है, अब चुनाव आ गए हैं, सभी लोग सभी लोगों की बात करेंगे क्योंकि चुनाव में जाना है। हाँ, ये एक सच्चाई जरूर है कि योगी जी की सरकार में ब्राह्मणों का उत्पीड़न बहुत है, ब्राह्मणों को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं योगी आदित्यनाथ जी। और आप सोचिए कि अगर जिसको प्रबुद्ध समाज हम लोग मानते हैं, जो अपनी आवाज उठाना जानता है, अपनी लड़ाई लड़ना जानता है, उसके खिलाफ अगर UttarPradesh में इतना अन्याय है तो पिछड़े और दलितों का क्या हश्र होगा, किस तरीके से उनका उत्पीड़न हो, हो रहा होगा। देखिए, बीजेपी पिछड़ों की बात जरूर करेगी, लेकिन अभी पिछड़ा वर्ग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने माना कि योगी आदित्यनाथ जी ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ओबीसी को आरक्षण नहीं दिया, दलितों का उत्पीड़न कर रहे हैं। आप ब्राह्मणों को चिन्हित करके जो भी ब्राह्मण चेहरे, बड़े चेहरे हैं, उनको आप अपमानित कर रहे हैं, उनको नीचा दिखाना चाहते हैं। प्रेम शुक्ला जी, अगर आप बड़े नेता बनकर के अगर UttarPradesh में आए तो योगी जी उस नजर से देखेंगे कि आप बर्बाद हो जाएंगे।
ठीक है जी।
ये उत्तर प्रदेश में चल रहा है। और मैं एक बात कह रहा हूं अमित जी, अभी आचार्य जी को मैं सुन रहा तो उन्होंने कहा कि ब्राह्मण प्रबुद्ध वर्ग है, हम भी कह रहे हैं, तो अगर वो प्रबुद्ध वर्ग है तो वो जानता है कि योगी आदित्यनाथ जी को कौन हटा सकता है। अगर कोई हटा सकता है तो माननीय अखिलेश यादव जी हटा सकते हैं। इसलिए वो जो हटाएगा, जो भाजपा को हराएगा, उसके साथ खड़ा होगा।
तो कांग्रेस की और कांग्रेस की और बसपा की हैसियत नहीं है आप कह रहे हैं।
नहीं, मेरे हिसाब से तो वो लड़ ही नहीं रहे हैं। खाता पूर्ति करेंगे, औपचारिकता करेंगे, करनी भी चाहिए।
नहीं, जवाब देंगे इस पे। आचार्य प्रमोद कृष्णम, आचार्य प्रमोद कृष्णम जवाब, आचार्य प्रमोद कृष्णम जवाब, देन असीम वकार साहब।
हाँ हाँ। देखिए, सुनील यादव जी को मैं सुन रहा था। सुनील साजन जी बड़े सौम्य व्यक्ति हैं जो समाजवादी पार्टी के एकमात्र ऐसे प्रवक्ता हैं जो बड़ी सम्मानित ढंग से, बड़े प्यार से बात कहते हैं, लेकिन मैं उनसे सहमत नहीं हूं। उन्होंने अभी कहा कि अगर योगी आदित्यनाथ जी को हटा सकते हैं वो अखिलेश यादव है, नहीं, ऐसा नहीं है। सुनील यादव जी, ब्राह्मण जिसके साथ होगा वो योगी आदित्यनाथ जी को हटाएगा, तो आप पहले करेक्ट करिएगा। नंबर टू, दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं अमित जी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात कहना चाहता हूं कि जब बहन मायावती जी पहली बार चीफ मिनिस्टर बनी थी, मैं
नहीं नहीं आचार्य जी, जो हटा रहा होगा उसके साथ ब्राह्मण होगा और हमारे साथ है। हम तो कह रहे हैं, हम तो हम तो सभी समाज की बात कर रहे हैं,
अच्छा ठीक है, आप मेरी बात को पूरा होने दें सुनील जी।
और, और मुसलमान किसके साथ होगा जिसकी 19 परसेंट की लड़ाई है?
हम डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं
सुनील जी, सुनील जी, अमित जी, अमित जी, दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं, बहन मायावती जी जब पहली बार पिचानवे में चीफ मिनिस्टर बनी, जब गेस्ट हाउस कांड हुआ, उसके बाद समर्थन वापसी हुई, उसके बाद झगड़ा हुआ, उसके बाद जब मा-, मायावती जी को चीफ मिनिस्टर बनाया गया तो नरसिम्हा राव प्राइम मिनिस्टर थे, मोतीलाल वोरा गवर्नर थे, दोनों ब्राह्मण थे, और भाजपा में जिन लोगों ने साथ दिया वो भी ब्राह्मण थे, पंडित अटल बिहारी वाजपेयी, मुरली मनोहर जोशी।
जी।
तो च-, ब्राह्मणों ने मायावती जी को कई बार चीफ मिनिस्टर बनाया। मैं निवेदन करना चाहता हूं भदौरिया जी से कि एक बार झूठे ही कह दें कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम सीएम ब्राह्मण को बनाएंगे, तो बिल्कुल ब्राह्मण समाज के दिल पे असर होगा।
अरे कहां फंसा रहे हैं भदौरिया साहब को इस चक्कर में कि ब्राह्मण को सीएम, वो तो मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे, कन्नी काट रहे हैं उस सवाल से।
लेकिन ये जो ब्राह्मण समाज को लॉलीपॉप देने की जो बात, लॉली, लॉलीपॉप सतीश मिश्रा जी दे रहे हैं, इससे ब्राह्मण प्रसन्न नहीं होगा।
ओके सुधीर भदौरिया, ओके सुधीर भदौरिया जवाब देना असीम वकार।
हाँ, भदौरिया जी से मैं निवेदन करूंगा एक बार कह दें।
देखिए, देखिए ऐसा है कि चुनाव इस समय हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार के जो कुकर्म हुए हैं, जिस प्रकार से प्रताड़ना हुई है, उसके खिलाफ चुनाव हो रहा है। ब्राह्मण समाज जैसा सभी लोग कह रहे हैं कि एक प्रबुद्ध वर्ग है, हमारा ये मानना है कि हमारी पार्टी, हमारी पार्टी के अंदर
हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक है कि ब्राह्मणों का उत्पीड़न हुआ योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में। भदौरिया जी मैं सहमत हूं आपसे। हाँ
मैं, मैं अपनी बात खत्म कर लूं, आप भी बोलिएगा। मैं ये कह रहा हूं कि हमारी पार्टी के अंदर, इस पार्टी के वरिष्ठ जी जी मैं ये कह रहा हूं, आपके सम्मुख भी रख रहा हूं और आपके माध्यम से आपके पार्टी कार्यकर्ताओं से और देश के तमाम लोगों से जो इस टीवी चैनल में बैठे हुए हैं, पंडित सतीश चंद्र मिश्र जी हमारे पार्टी के
जी भदौरिया जी, जी भदौरिया जी, जी भदौरिया जी, जी भदौरिया जी,
वाह, पंडित हो गए सतीश मिश्रा।
सबसे सम्मानित राष्ट्रीय महासचिव हैं। हम ये भी कह रहे हैं कि हमारी पार्टी इस बार जीत कर आएगी, आप देखिएगा सबसे ज्यादा सम्मान मिलेगा प्रबुद्ध वर्ग के लोगों को। और नौकरशाही हो या नौकरशाही के अलावा चाहे शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, तमाम जो संस्थाएं हैं वहां पर प्रबुद्ध वर्ग के लोग अधिकांश संख्या में आपको दिखाई देंगे। बाकी हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या, आने दीजिए समय, सब साफ हो जाएगा।
लेकिन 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 अब सतीश मिश्रा पंडित जी पंडित जी हो गए, दूसरी तरफ ओवैसी की एंट्री इसलिए, दूसरी तरफ ओवैसी साहब की एंट्री इसलिए खल रही है कि उन वो आपका जो वोट बैंक है उसमें सेंधमारी कर लेंगे।
असीम वकार, यहाँ तो सतीश मिश्रा पंडित जी हो गए हैं और मायावती कह रही हैं, बीएसपी कह रही है पंडित जी प्रणाम, लेकिन दलित मुसलमान के साथ ब्राह्मण भी चाहिए सरकार में आना है तो। आपको भी चाहिए?
नहीं, लेकिन नहीं नहीं, मैं बताऊं आपसे, देखिए मैं किसी व्यक्ति के खिलाफ या किसी जाति के खिलाफ, मेरी आवाज आ रही हो तो बोलूं मैं।
सरकार बनाने की लड़ाई तो आप भी लड़ रहे हैं ना। जी बोलिए बोलिए।
देखिए, ना तो मैं किसी व्यक्ति के खिलाफ हूं, ना मैं किसी जाति के खिलाफ हूं, ना मैं किसी धर्म के खिलाफ हूं। इसके उल्टा जाकर मैं अपने धर्म और अपनी जाति के साथ खड़ा हूं। मैं तो आपके खिलाफ या किसी खिलाफ नहीं हूं। मैं अपने मुसलमानों की बात करता हूं, यह गुनाह नहीं है। मैं आपके चैनल पर देख रहा था, सारे चैनल पर चल रहा था कि सतीश मिश्रा जी अयोध्या गए, उन्होंने कहा राम मंदिर हम बनाएंगे।
पंडित सतीश मिश्रा।
सुनिए सर, सुनिए सर, अब बोल ले ले दिए प्लीज। तो उन्होंने कहा हम बनाएंगे। बहन कुमारी मायावती जी ने साफ तौर से कहा कि हमारी एमआईएम से कोई बात नहीं चल रही है। अच्छी बात है, नहीं चल रही है, ठीक है। लेकिन यह बात सच है कि 2007 में जो सरकार बनी थी बहुजन समाज पार्टी की, उस वक्त तक सतीश मिश्रा जी इतने ताकतवर नहीं थे। जो सरकार बनी थी वो मुसलमानों से बनी थी और मुसलमानों ने एकदम मुंह मोड़ लिया तो 79 पर आ गए बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी की सरकार बन गई। और अगर इतने ही ब्राह्मण आपके साथ थे और इतना ही ब्राह्मणों पे घमंड है और यकीन है कि ब्राह्मण आपके साथ थे, सतीश मिश्रा जी के साथ सारे ब्राह्मण आपके साथ चले गए थे, तो 2017 में आपके जो विधायक थे वो 19 क्यों रह गए अलायंस में आने के बाद? मुसलमान आपको नहीं मिल रहा था, इसलिए आप घटते जा रहे हैं। ब्राह्मण तो 2007 के बाद आपने दावा किया कि आपके साथ आ गया, तो जब ब्राह्मण आपने दावा किया और ताकत बनाई ब्राह्मणों की तो आप कम होते गए। 2012 में कम हुए, 2017 में और कम हो गए। और आप देखिएगा कि जो लोग मुसलमानों को नजरअंदाज कर रहे हैं, चाहे वो समाजवादी पार्टी वाले हों, चाहे बहुजन वाले हों, चाहे कांग्रेस वाले हों, चाहे कोई हो, ये यकीन है कि ये सब जानते हैं कि मुसलमान के बिना सरकार नहीं बन सकती। आप भी जानते हैं यह बात अमीश भाई, ये सब जानते हैं।
नहीं तो इनका मुस्लिम यादव सपा का, दलित मुसलमान बीएसपी का, उसमें ब्राह्मण इसलिए ब्राह्मण इसलिए चाहिए कि सत्ता में आने के लिए, और अगर ब्राह्मण मिलेगा तो सरकार इनकी बनेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
लेकिन मामला यह है कि इनको ये लगता है, सर सुनिए सर, सर नहीं नहीं सर देखिए, नहीं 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 देखिए मुसलमान, देखिए मुसलमान, सुनिए सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए,
बिल्कुल जायज बात बोली आचार्य प्रमोद कृष्णम ने, वो कांग्रेस के नेता है, लेकिन उनकी बात मैं एग्री करता हूं। ब्राह्मण जिस तरफ चला जाएगा सरकार उसकी बन जाएगी। बोलिए बोलिए असीम वकार, 20 सेकंड में कंप्लीट।
अरे मैंने तो कहा ना बहुजन समाज पार्टी के पास सर 2007 से ताकत बढ़ी, 2007 के बाद से आपका नारा चेंज हुआ ब्राह्मणों को लेकर।
तो अगर आपके साथ ब्राह्मण था और ब्राह्मण की इतनी ताकत थी और ब्राह्मण सरकार बना सकता था, तो आप 2012 में कम क्यों हो गए और 2017 में और कम क्यों हो गए?
ठीक है, जवाब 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 सुदीन भदौरिया सुदीन भदौरिया अब जवाब जवाब ले लेते हैं असीम भाई।
यही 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 बात यही बात समाजवादी पार्टी पे लागू होती है सर।
ठीक है, मैं सपा से भी जवाब ले लूँगा और पहले सुदीन भदौरिया से ले लेता हूँ।
सर, हम जिसके साथ हैं सरकार उसकी है और हम जिसके साथ नहीं है वो सरकार में नहीं आएगा।
सुदीन भदौरिया तीस सेकंड में जवाब, देन सुनील यादव।
देखिए, मैं कहना चाहता हूं कि 2017 में हमको 20 प्रतिशत वोट मिला, समाजवादी पार्टी को भी 20 प्रतिशत वोट मिला, तो ये हमारा स्थायी कुछ वोट है, कुछ वोट बढ़ता है, कुछ घटता है, और वो केवल इसलिए नहीं घटता है कि हमें खाली एक वर्ग ने वोट नहीं दिया, वो हो सकता है कई कारण रहे हों उसमें, पर मैं ये दावे के साथ कहता हूं कि कानून व्यवस्था के मामले में बहन मायावती जी अव्वल हैं। विकास के मामले में UttarPradesh में बहन मायावती जी मुख्यमंत्री थी तो 9 प्रतिशत था जीडीपी, 9 प्रतिशत था जीडीपी, चाहे ना मुलायम सिंह के समय था ना योगी जी के समय है।
असीम वकार कुछ कहना चाह रहे हैं। असीम वकार, असीम वकार रिस्पॉन्ड, असीम वकार रिस्पॉन्ड, ट्वेंटी सेकंड। बोलिए वकार साहब, बोलिए,
क्या बात कर रहे हैं आप, देख लीजिए सबसे ज्यादा विकास हुआ बहन मायावती जी के शासन में, और यही कानून व्यवस्था के साथ साथ शिक्षण संस्थान खुले, स्वास्थ्य सेवाएं हुई और सबसे ज्यादा सड़कें
सर मैं जवाब देना चाह रहा था, सर मैं जवाब देना चाह रहा था, सर मैं जवाब देना चाह रहा था,
जवाब ले लीजिए ना असीम वकार से।
बनी। आगरा एक्सप्रेसवे जाके देखिए आप, कितना बड़ा
सुदीन भदौरिया, टाइम लिमिट को तय करना पड़ेगा, पचास सेकंड हो गए।
सर मैं जवाब
एक बार असीम वकार से जवाब ले लीजिए, असीम वकार से जवाब ले लीजिए।
इतना बड़ा एक्सप्रेसवे बना है।
असीम वकार तीस सेकंड, देन सुनील यादव.
देखिए देखिए सुदीन सुदीन भदौरिया जी मेरे बड़े भाई, इन्हीं ने कहा कि कानून व्यवस्था के मामले में बहन जी से बेहतर कोई नहीं, क्योंकि बहन जी कहें अखिलेश जी कहें तो दोनों सरकार में रह चुके हैं, लेकिन अभी आसिम वकार साहब की पार्टी या आसिम वकार साहब के लोग सरकार में नहीं रहे हैं, और जिस दिन हम सरकार में आ गए तो हम ये साबित कर देंगे कि हमसे बेहतर ना कानून व्यवस्था कोई दे सकता है, ना सरकार चला सकता है, ना ईमानदारी दिखा सकता है, और ना ही सबका साथ सबके विकास का नारा हमसे बेहतर कोई दे सकता है।
लेकिन आप सबके आप तो आप तो मुसलमानों की बात करें, आप कह रहे हैं मुसलमान सीएम होना चाहिए।
मुसलमान जिस दिन सरकार में आएगा, जिस दिन हम आएंगे, हम आपसे बेहतर साबित होंगे। सर
ठीक है, आप तो कह रहे हैं मुसलमान सीएम होना चाहिए और मुसलमान सीएम होना चाहिए, इसलिए आप खुलकर बोल रहे हैं। मैंने तो आपको बोला आपको ब्राह्मणों का वोट नहीं चाहिए, आपने बोला मैं अपनी कौम की बात करता हूं, मैं उसके इधर अपनी कौम की बात करता हूं, आपने तो ये बोला मुझे इसी कार्यक्रम में।
सर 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 सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सर, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हमें नहीं चाहिए।
जी जी जी,
जिनको लगता है कि हम बेहतर हैं, जिनको लगता है कि हम ईमान और इंसाफ से सरकार चलाएंगे, जिनको हम पर यकीन है, हमारी कयादत पर यकीन है, वो हमारे साथ आए, वेलकम है। लेकिन हमें पूरा यकीन अपने लोगों पर है, अपनी कौम पे है। पहले हम अपने लोगों की बात करेंगे, पहले हम अपने लोगों की अच्छाई की बात करेंगे, पहले उनके लिए इंसाफ की बात करेंगे जो दबे।
अपने क्या होता है, वोटर वोटर होता है, अपना पराया क्या होता है। वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए Ye Desh Hai Hamara.
सुनिए सुनिए सुनिए, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अगर आपको लगता है कि मुसलमानों का वोट चाहिए तो डिप्टी सीएम मुसलमान का ऐलान क्यों नहीं कर रहे हैं आप?
लेकिन आप जिस तरीके से राष्ट्रीय चैनलों में बैठ करके गुमराह कर रहे हैं, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को ताकत दे रहे हैं, ये बात भी सब लोग समझ रहे हैं।
मैं तो आपका ओहदा नहीं छीन छीन रहा।
वेलकम बैक, आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh Hai Hamara. सुनील यादव, आपको आईना दिखा दिया ओवैसी साहब की पार्टी ने,
आइए, हमारे साथ हमारे लोग हैं, ये इनफ है।
जी जी अमीश भाई,
अभी ब्राह्मण ब्राह्मण गा रहे हैं, चुनाव में आपको मुस्लिम यादव चाहिए।
अमीश देखिए अमीश भाई, मैं असीम वकार साहब को भी सुना है। असीम वकार साहब अपना पराया, अरे क्या अपना पराया? वकार साहब, आप ओवैसी साहब की पार्टी के प्रवक्ता हैं, नेता हैं, तो आपको वो बात कहनी ही कहनी है। लेकिन मैं अमीश जी के कार्यक्रम में कह सकता हूं कि आपके घर का, परिवार का, नात रिश्तेदार का वोट समाजवादी पार्टी को जाता और फिर जाएगा और मिलेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर अन्याय होगा, अन्याय होगा तो समाजवादी पार्टी खड़ी होती है।
नहीं साजन, सुनील भाई, सुनील भाई, सुनील भाई,
वो पिछड़े के खिलाफ अन्याय हो तो, दलित के खिलाफ हो तो, मुसलमान के खिलाफ हो तो, बड़ी जातियों के खिलाफ हो तो, हम अन्याय के खिलाफ लड़ते हैं, जाति देख करके नहीं लड़ते।
सुनील भाई, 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 सुनील भाई,
नहीं, हम सुन लेंगे आपकी, हमारी सुन लीजिए। हम जाति देख करके, धर्म देख करके नहीं लड़ते। और माननीय अखिलेश यादव जी ने अगर एक्सप्रेसवे बनाया तो जाति धर्म देख के नहीं बनाया, लैपटॉप बांटे तो जाति धर्म देखकर नहीं बांटे हैं, विश्वविद्यालय बनाए हैं, मेडिकल कॉलेज बनाए हैं, तो जाति धर्म देख करके नहीं बनाए हैं।
ठीक है सुनील, जवाब, जवाब असीम वकार का जवाब, असीम वकार 30 सेकंड का जवाब, क्विक रिस्पॉन्ड, क्विक रिबटल,
जिसको जरूरत है उसको दिया है, जिसके खिलाफ अन्याय होगा उसके अन्याय के खिलाफ समाजवादी पार्टी लड़ेगी।
असीम वकार।
देखिए सुनील, सुनील भाई हमारे साथी रहे हैं, हमारे साथी हैं, मैं दोस्त मानता हूं इनको। मैंने शुरुआत ही यहां से की थी कि ना मैं किसी जाति के खिलाफ हूं, ना व्यक्ति के, ना धर्म के।
नहीं है, मैं आपका छोटा भाई हूं।
सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए, बहुत अदब के साथ। अगर आपने मुसलमानों के वोटों से सरकार बना के मुसलमानों को डिप्टी सीएम बना दिया होता तो शायद आज मेरे मुंह पे टेप लगा होता, मैं किसी काबिल ही ना होता बोलने के, मेरा सर झुका होता आपके सामने सर। मैंने तो ये नहीं कहा, मुझे पता है कि अगर समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी तो जनाब अखिलेश यादव जी ही मुख्यमंत्री बनेंगे, मैं जानता हूं इस बात को, तो मैं तो नहीं कह रहा हूं आप ना बनिए, मैंने तो एतराज भी नहीं किया। मैं जानता हूं अगर बहुजन की सरकार बनेगी तो बहन मायावती जी ही बनेंगी, मैं तो नहीं एतराज कर रहा हूं।
हाँ, हम तो स्वीकार कर रहे हैं। अगर हम माननीय अखिलेश यादव जी के नाम पर चुनाव लड़ रहे हैं, उनके चेहरे पे चुनाव लड़ रहे हैं, वो हमारे नेता हैं, वही हमारे मुख्यमंत्री होंगे।
मैं तो आप दोनों से कह रहा हूं सर, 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 नहीं सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए, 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 मैं आपसे यह कह रहा हूं कि अगर आपको लगता है कि मुसलमानों का वोट चाहिए तो डिप्टी सीएम मुसलमान का ऐलान क्यों नहीं कर रहे हैं आप?
लेकिन आप जिस तरीके से राष्ट्रीय चैनलों में बैठ करके गुमराह कर रहे हैं, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को ताकत दे रहे हैं, ये बात भी सब लोग समझ रहे हैं।
मैं तो आपका ओहदा नहीं छीन, छीन रहा, मैं तो अपने लोगों के लिए ओहदा मांग रहा हूं सर।
आप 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 हमारे लोगों को ओहदा देने पे आप राजी नहीं है सर, आप राजी नहीं है मुसलमानों को डिप्टी सीएम बनाने पर।
देखिए, अपना पराया करके आपको संविधान पे भरोसा नहीं है क्या?
मैं तो नहीं छीन रहा हूं आपके लोगों का ओहदा,
आप वही बात कर रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी बात करती है, तो आप में भारतीय जनता पार्टी में फिर क्या मत, अंतर रह गया?
मुझे तो देश पे भरोसा है, आप पे भरोसा है, मुझे संविधान पे भरोसा है। क्या आपको
अरे वो हिंदू की बात करके उनको परेशान कर रहे हैं, आप मुसलमान की बात करके उनको परेशान कर रहे हैं।
सर, आपको संविधान में भरोसा नहीं है? नहीं
आप उनकी तरक्की चाहते हैं कि नहीं चाहते?
नहीं तो ये बताइए, क्या मुसलमान की बात करना गुनाह है?
आप चाहते हैं कि नहीं मुसलमान को रोजगार मिले? आप चाहते हैं कि नहीं मुसलमान को सुरक्षा मिले?
नहीं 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 सर, अगर मुसलमान मुसलमान यादवों को बनाए,
आप चाहते हैं कि नहीं मुसलमान खुशहाल हो, मुसलमान पढ़े, मुसलमान तरक्की करे, गरीबी से उभर के आए, या केवल सियासत करके आपके पीछे गुमराह हो जाए?
नहीं नहीं सर, सर आप हमारा पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कीजिए।
कौन सा रास्ता दिखाना चाहते हैं आप?
नहीं सर, नहीं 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 नहीं, आप हमारा पॉलिटिकल एम्पावरमेंट कीजिए सर।
जौहर विश्वविद्यालय किस पार्टी, किस सरकार में बना?
सुनिए सर,
आजम साहब ने इतना बड़ा विश्वविद्यालय अगर खोला तो एक तरफ भारतीय जनता पार्टी परेशान कर रही और दूसरी तरफ आप गुमराह कर रहे हैं, तो कौन धोखा दे रहा है?
बात सुनिए सर, बात सुनिए सर, अरे बात तो सुनिए सर, सर सर
यानी
अगर
बात सुनिए, बात
धोखेबाज हैं
समाजवादी पार्टी
सुनिए।
असीम
के समय
देखिए
वकार।
यह विश्वविद्यालय इसलिए बना कि मुसलमान पढ़ सके, तरक्की कर सके, तो आपको दर्द हो रहा है।
सामाजिक परिवर्तन, अरे बोलने नहीं दे रहे हैं सर आप, मैं तो आपकी बात सुन रहा हूं, अब आप पता नहीं क्यों डर रहे हैं मुझसे। नहीं नहीं नहीं, सुनिए सुनिए, सामाजिक परिवर्तन और सामाजिक न्याय की पहली शर्त, सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सुनिए सुनिए, सामाजिक परिवर्तन और सामाजिक न्याय की पहली शर्त सत्ता परिवर्तन है।
नहीं, हम डर नहीं रहे हैं, आप हमारे अपने हैं, हम नहीं डरते आपसे। आपको लगता है कि हम आपके नहीं हैं।
हम सत्ता परिवर्तन इसलिए कर रहे हैं कि हमारा सामाजिक परिवर्तन हो, हमारा एम्पावरमेंट हो, और हमारा एम्पावरमेंट तब होगा जब हमारे लोग भी सत्ता में बराबर की कुर्सी पर बैठेंगे।
लेकिन लेकिन असीम वकार, असीम वकार फिर 12 परसेंट मुसलमान, बारह, बारह से 14 परसेंट के बीच में ब्राह्मण है, तो फिर ब्राह्मण सीएम होना चाहिए। ठाकुर बोलेंगे हमारा सीएम होना चाहिए, जो आ, आ, बनिए हैं वो बोलेंगे हमारा सीएम होना चाहिए।
सर मैं तो आपसे कह रहा हूं, उनसे कैलाश जी कि डिप्टी सीएम का ऐलान कर दें तो सब बोल रहे हैं सर, सब बोल रहे हैं, खाली हमसे तकलीफ क्यों है?
क्या करेंगे आप? तो सब तो फिर फिर ऐसे तो दुकान चल गई पूरी है ना, कमाल की बात है ना ना तो फिर तो मुसलमान सीएम होना चाहिए, तो ऐसा नहीं होता ना।
नहीं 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 सर, मैं तो ये नहीं कह रहा हूं, नहीं नहीं मैंने तो नहीं कहा
ओके ओके
सर। अगर हम जीत के आते हैं, अगर हम जीतेंगे और हमारे हमारे हाथ में सत्ता की चाबी होगी तो मुख्यमंत्री मुसलमान ही बनेगा सर, हम नहीं बनाएंगे किसी और को।
प्रेम शुक्ला, प्रेम शुक्ला, प्रे, प्रेम शुक्ला, ब्राह्मण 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 की पैरोकारी हो रही है, लेकिन लेकिन दलित दलित मुसलमान भी चाहिए, मुस्लिम यादव भी चाहिए, यानी कुल मिलाकर यह डायरेक्ट अटैक आप पे है।
लेकिन हम इनसे कह रहे हैं कि अगर आप बनते हैं तो आप मुसलमान को डिप्टी सीएम क्यों नहीं बनाएंगे?
अगर ब्राह्मण छिटका तो बीजेपी का सत्ता पलट जाएगी उत्तर प्रदेश के अंदर, और जिसकी उम्मीद लग रही है
देखिए अमीश जी, लोकतंत्र में देखिए देखिए अमीश जी, देखिए अमीश जी, लोकतंत्र में सर्वसमावेशी राजनीति की दरकार है और भारतीय जनता पार्टी सर्वसमावेशी राजनीति करती है। हर वर्ग को, हर जाति को, हर नस्ल को, हर संप्रदाय के लोगों को साथ लेकर चलने का काम भारतीय जनता पार्टी करती है।
वो तो समाजवादी पार्टी भी कह रही है, वो तो बसपा भी कह रही है।
लेकिन आप कृपा करके बता दीजिए, नहीं, नहीं सुन लीजिए, लेकिन वही मैं उसका उत्तर दे रहा हूं, नहीं उसका उत्तर दे रहा हूं, जरा सुन लीजिए गौर से। आप आप कल्पना कर सकते हैं कि बहुजन समाज पार्टी में कोई ब्राह्मण मुख्यमंत्री बन सकता है क्या? समाजवादी पार्टी का कोई मुख्यमंत्री ब्राह्मण हो सकता है क्या?
कांग्रेस जो है उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष कोई ब्राह्मण हो सकता है क्या? ये संयोग से ही है और योग्यता के आधार पर है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष ब्राह्मण है।
अरे ब्राह्मण है राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस का, कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष
सबका साथ
नहीं नहीं,
ब्राह्मण है। आपने रणदीप
सबका विकास की
वो तो
सुरजेवाला का बयान, बयान नहीं सुना?
बात कर रहे हैं और एक तरफ पिछड़े
जनेऊधारी ब्राह्मण है
कौन श्रीमती सोनिया गांधी
और दलितों को
राहुल जी।
ब्राह्मण है?
बर्बाद कर देना चाहते हैं आप, उनका आरक्षण छीन लेना चाहते हैं आप, क्या मंशा क्या है आपकी, क्या चाहते हैं आप?
श्रीमती, आप जो जो चर्च में जाने वाली ब्राह्मण है, जिनके नहीं, कृपा करके मुझे बताइए, मुझे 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 कृपा करके, मुझे मुझे कृपा करके बताइए, शांति से सुन ले, शांति से सुन ले, कृपा करके आप किसको कह रहे हैं?
सुनील यादव, प्रेम शुक्ला काफी देर बाद बोल रहे हैं, उनको allow allow him to make his point.
कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी है, जिनके प्रमोद कृष्णन जी बताएँगे, उनके घर के पीछे चैपल है वो और ईसाई है, वो ईसाई धर्म को स्वीकारती है।
लेकिन जवाब तो दे दो, पिछड़े और दलितों ने कौन
तो ईसाइयों में कब से ब्राह्मण ठाकुर क्षत्रिय, ब्राह्मण ठाकुर वैश्य होने लगे भाई साहब? ईसाइयों में तो कोई इस तरह की जातियाँ नहीं है। ईसाइयों में प्रोटेस्टेंट, कैथोलिक, सीरियन, इस तरह के जो है बहुत सारे आ, उनमें संप्रदाय है, लेकिन ईसाइयों में ब्राह्मण, ठाकुर, वैश्य ये वर्गीकरण होने लगा, ये तो मेरी नई जानकारी है।
ये तो अब ये तो कमाल की बात है, वो सोनिया गांधी है, रणदीप सुरजेवाला कह चुके हैं, राहुल गांधी जनेऊधारी ब्राह्मण है।
तो मुझे नहीं लगता कांग्रेस का कोई अध्यक्ष जो है ब्राह्मण है। भारतीय जनता पार्टी हालाँकि जाति नाम की संस्था में उसका सामाजिक महत्व मानती है, लेकिन उसके राजनीति में किसी की जाति देखकर किसी को पद नहीं दिया जाता है। सर्वसमावेशी राजनीति की बात है, सबको प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, सबका विकास होना चाहिए।
ठीक है, आचार्य जवाब देना चाहते हैं इस बात का, आचार्य प्रमोद कृष्णम जवाब देना चाहते हैं।
आदरणीय मोदी जी का भी आप कैबिनेट देखेंगे।
आचार्य जी, आचार्य जी जवाब
मुझे मुझे मेरी बात पूरी कर लेने दें।
नहीं, आप आप जी जी, अब आप प्रेम जी, मैं आपको बात पूरी करने दूंगा।
अमीश जी, आपसे प्रार्थना है। अभी
आचार्य जी, मैंने योगी आदित्यनाथ से सवाल पूछा कि कांग्रेस की हैसियत आप UttarPradesh में क्या देखते हैं, उन्होंने बोला जीरो बटा zero is equal to zero ही होता है। अमीश जी, आपको तो जीरो आंक के चल रहे हैं, बसपा भी आपको कुछ आंक के नहीं चल रही, सपा आपको क्या आंकती है आपको पता ही है।
अमित जी, योगी जी के जीरो पर भी मैं अपनी बात रखूंगा, लेकिन पहले प्रेम शुक्ला जी ने बहुत अच्छी बात कही है कि क्या कांग्रेस में कोई ब्राह्मण सीएम हो सकता है, क्या समाजवादी में कोई ब्राह्मण सीएम हो सकता है, क्या बसपा में ब्राह्मण सीएम हो सकता है। तो मैं प्रेम शुक्ला जी से कहना चाहूंगा कि राष्ट्रीय चैनल है न्यूज़ एटीन, ठीक है, ओके, मैंने मैं निवेदन ये करना आप, ओके प्रेम जी, ओके शुक्ला जी, ओके पंडित जी, पंडित जी ओके, मैं ठीक है पंडित जी, मैं अब ये कहना चाहता हूं कि आपकी बात से मैं सहमत हूं, बिल्कुल समाजवादी पार्टी में अगर सरकार बनती है तो मुख्यमंत्री ब्राह्मण नहीं हो सकता और सुनील यादव जी कह भी नहीं सकते, भदौरिया जी कह भी नहीं सकते।
कांग्रेस का अध्यक्ष मैंने कहा, मैंने कांग्रेस का अध्यक्ष कहा, प्रमोद जी मैंने कांग्रेस का अध्यक्ष कहा, आचार्य जी मैंने कांग्रेस का अध्यक्ष कहा, मैंने मुख्यमंत्री कांग्रेस का अध्यक्ष कहा मैंने।
हाँ, इतना जरूर है, असीम वकार ने जो बात कही है मैं उसमें कोई बुराई नहीं देखता हूं। यादव समाज चाहता हमारा मुख्यमंत्री अखिलेश यादव हूं, दलित समाज चाहता है बहन जी दोबारा मुख्यमंत्री बने, ऐसे ही बीजेपी वाले भी चाहते हैं कि योगी आदित्यनाथ बने। तो भाई अगर असीम वकार ये चाहते हैं कि अगर हम सरकार बने उनकी और मुसलमान चीफ मिनिस्टर हो तो इसमें कोई गुनाह नहीं है, वो सोच सकते हैं, उनकी ख्वाहिश हो सकती है। मगर मैं आपसे निवेदन ये करना चाहता हूं कि आप ही एक बार कह दीजिएगा कि बीजेपी की सरकार अगर बनती है तो हमारा मुख्यमंत्री ब्राह्मण होगा। अगर समाजवादी ब्राह्मण मुख्यमंत्री नहीं बनाने को तैयार है, बसपा बनाने को तैयार नहीं है, वोट ब्राह्मणों के चाहिए, असीम वकार ने तो साफ कह दिया।
बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है, मैं इसका उत्तर दूंगा।
तो भाई बीजेपी, मैं बीजेपी, हाँ मैं मैं, मैं दस सेकंड और प्रेम शुक्ला जी बाय रिक्वेस्ट, तो मैं कहना चाहता हूं कि UttarPradesh के अंदर चार मुख्यमंत्री भाजपा ने दिए, राजनाथ सिंह जी दिए, कल्याण सिंह जी दिए, रामप्रकाश गुप्ता दिए, योगी आदित्यनाथ जी दिए।
इकतीस साल हो गया, नरेंद्र तिवारी उन्नीस सौ नवासी में चीफ मिनिस्टर थे, उसके बाद कोई ब्राह्मण मुख्यमंत्री नहीं बना। तीन चार बार मायावती जी को मौका मिला, तीन चार बार समाजवादी पार्टी को मिला। तो मेरा कहने का मतलब अमित जी ये है कि ब्राह्मण को राज्यसभा, लोकसभा, ये लॉलीपॉप और ये रेवड़ी से अब ब्राह्मण वोट नहीं देगा। जो पार्टी ब्राह्मण को मुख्यमंत्री बनाने की बात करेगी, ब्राह्मण अपने अस्तित्व की, अस्मिता की, सम्मान की लड़ाई और सत्ता की भागीदारी की लड़ाई लड़ रहा है।
ठीक है, जवाब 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 जवाब।
तो जो ब्राह्मण को मुख्यमंत्री बनाने की बात पार्टी करेगी, जो पार्टी करेगी, ब्राह्मण उसका समर्थन करेगा। पहली बात तो मेरी यह है,
ओके, प्रेम शुक्ला,
जो मुझे लगता है ब्राह्मण समाज की जो भावनाएं हैं।
देखिए, अब अब मैं एक, एक छोटा सा मैं निवेदन के साथ, आदरणीय आचार्य प्रमोद कृष्णम जी, आपने कहा जाति और जाति का मुख्यमंत्री, तो योगी आदित्यनाथ जी जाति नहीं, किसी जाति के नहीं है। योगी आदित्यनाथ जी गोरक्ष पीठाधीश्वर हैं और संतों की कोई जात नहीं होती। आचार्य प्रमोद कृष्णम जो है, इनकी कोई जात नहीं। जैसे आप कल की पीठाधीश्वर हो गए तो सारी जातियां आप में समाहित हो गई, आपकी जाति अपनी जाति विसर्जित हो गई, सारी जातियां आप में समाहित हो गई। आचार्य प्रमोद कृष्णम स्वयं को जो है ब्राह्मण या त्यागी नहीं कहेंगे, आचार्य प्रमोद कृष्णम कल की पीठाधीश्वर कहेंगे।
प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, आप बहुत चतुराई से बात को घुमा रहे हैं।
उसी तरह से आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी गोरक्ष पीठाधीश्वर हैं और गोरक्ष पीठाधीश्वर जो है ब्राह्मण जो है, अगर बस मुझे थोड़ा सा समय दे दीजिए आचार्य जी।
प्रेम शुक्ला जी, आप बड़ी चतुराई से चतुराई से खेल रहे हैं।
देखिए, ब्राह्मण जो है वो संतों को हमेशा पूजता है। ब्राह्मण जो है, जो भी संत है वो वो चूंकि जाति विसर्जित कर चुके होते हैं, तो सारा ब्राह्मण समाज जो है वो संतों की पूजा करता है। तो हम तो जो ब्राह्मण जिसको पूजता है, जिस गोरक्ष पीठ में विश्वास रखता है, आस्था रखता है, और सारी जातियां जिसमें आस्था रखती हैं, ऐसे सर्व जातियों का प्रतिनिधित्व करने वाले योगी जी जो है उनको हमने मुख्यमंत्री बनाया है।
आपकी पार्टी, आपकी पार्टी कांग्रेस, आचार्य प्रमोद कृष्णम योगी आदित्यनाथ को योगी आदित्यनाथ नहीं कहती, अजय बिष्ट कहती है। क्या आपको लगता है कि इससे बड़े सारे ब्राह्मण खुश हो जाएंगे, इससे आपसे पिछड़ा समाज खुश हो जाएगा, किसी योगी को अगर उसके नाम से बुलाया जाएगा तो?
देखिए amish devgan जी, अगर कोई इस तरह की बात करता है तो मुझे नहीं लगता कि मैं व्यक्तिगत रूप से इस बात से सहमत हूं।
कोई नहीं, आपकी पूरी पार्टी ऐसा करती है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, मैं खुद कह रहा हूं योगी आदित्यनाथ जी, मैंने कहा हूं अजय सिंह बिष्ट जी का नाम लिया मैंने, वो संन्यास से पूर्व के जो नाम होते हैं सनातन धर्म की, हमारे संतों की परंपरा है। अब मेरा नाम आचार्य कल्कि पीठाधीश्वर होने से पहले जो था तो उस नाम से कोई लेना चाहे ले सकता है, कोई गुनाह नहीं है। लेकिन हमारी जो परंपरा है वो यही है कि जब नाम परिवर्तित होता है, वेश परिवर्तित होता है, तमाम मार्ग परिवर्तित होता है, जीवन रूपांतरित हो, हो, हो जाता है, तो एक साधु की कोई जात नहीं होती। बिल्कुल प्रेम शुक्ला जी की बात से भी मैं सहमत हूं और अमित जी आपकी बात से सहमत हूं। लेकिन मैं प्रेम शुक्ला जी से यह कहना चाहता हूं कि साधु की कोई जात नहीं होती, लेकिन जो UttarPradesh में साढ़े चार साल का जो समय बीता है उसमें ब्राह्मणों के ऊपर जो उत्पीड़न और अत्याचार हुआ, तो उस पर प्रेम शुक्ला जी उस पर क्या कहेंगे? क्या प्रभात मिश्रा जो बारहवीं पास का बारहवीं का इम्तिहान दिया उसको एनकाउंटर में मारा गया और कह दिया गया ये पिस्टल छील के भाग रहा था। खुशी दुबे पे आप एक शब्द नहीं बोलते प्रेम शुक्ला जी। एक ब्राह्मण कन्या है और नाबालिग कन्या, उसका विवाह हुआ, उसके पति का एनकाउंटर तीन दिन में हो गया, उस पर गैंगस्टर लगा देना, उस पर उस पर जो जो बड़े बड़े अपराधियों पर धारा लगती है उसकी जमानत नहीं हो, हो पा रही है।
पर देखिए अपरा, अपराधियों अपराधियों में अगर हम धर्म अपराधियों में अगर हम जाति देखने लगेंगे तो फिर फिर क्या फिर क्या बचेगा?
तो प्रेम शुक्ला जी, प्रश्न ये है, साधु की कोई जात नहीं होती, लेकिन साधु को जातिवाद से ऊपर तो उठना पड़ेगा ना।
ओवैसी साहब ओवैसी साहब कहते हैं कि मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है।
नहीं, खुशी दुबे कौन सी अपराधी है भाई? खुशी दुबे कौन सी अपराधी है?
आप कह रहे हैं कि ब्राह्मणों को टारगेट किया जा रहा है, अपराध को टारगेट किया जा रहा है।
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, amish devgan, खुशी दुबे कौन से अपराध किया उसने?
मुख्तार मुख्तार अंसारी मुसलमान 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 अपने धर्म से होगा, लेकिन इस समय उसको अगर वो जेल में है तो अपने कृत्यों की वजह से जेल में है।
उसके ऊपर कोई केस दर्ज नहीं है, उसका आपराधिक बैकग्राउंड नहीं है, उसका आपराधिक इतिहास नहीं है। प्रभात मिश्रा सत्रह साल का बच्चा था, उसका कोई आपराधिक इतिहास नहीं था। नहीं नहीं नहीं, मैं अपराधियों का पक्ष, मैं अपराधियों के पक्ष में नहीं हूं, लेकिन खुशी दुबे ने कौन सा अपराध किया था जो एक साल से जेल में सड़ रही है? प्रभात मिश्रा ने कौन सा अपराध किया था?
ठीक है।
वो तो सत्रह साल का बच्चा था नाबालिग, उसको गोलियों से मार दिया गया फेक एनकाउंटर में।
तो कोर्ट तय करेंगे ना। ओके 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 ओके, मैं सुनील यादव का भी मुझे रिएक्शन लेना है। ओके कि एक, एक सेकेंड, आप, आप बोल लीजिएगा आगे। प्रेम शुक्ला, सुनील यादव, योगी आदित्यनाथ क्योंकि एक संत है, एक पीठाधीश्वर है, तो उनमें तो सब जातियाँ समाहित हो जाती हैं, इसलिए उनकी रक्षा, उनका रक्षा कवच बहुत बड़ा है। क्या आपको लगता है वही आप लोगों के आड़े आएगा? कितना ब्राह्मण, कितना ठाकुर, कितना मुसलमान, कितना यादव, कितना शोर मचा लीजिए आप।
देखिए अमीश जी, मुझे लगता है कि पूरे देश को मालूम है, यही माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने पिछड़े और दलितों के गठबंधन को सांप और छछूंदर कहा था। तो क्या कोई संत, देखिए, क्या कोई असली संत किसी भी वर्ग को सांप और छछूंदर कह सकता है?
अच्छा, शक है आपको योगी जी के संत होने पे?
और अगर योगी जी ने कहा है, अगर योगी जी ने कहा है तो फिर आप तय कर लीजिए अपनी डिबेट में, आचार्य जी बैठे हैं, प्रेम शुक्ला जी बैठे हैं, क्या कोई संत की भाषा ये हो सकती है? क्या कोई संत एनआई के पत्रकारों को जो भाषा का इस्तेमाल योगी जी ने किया था वो संत की भाषा है? क्या ठोक दो ये संत की भाषा हो सकती है? दूसरे धर्मों को लेकर के जो योगी जी बयान देते हैं वो संत की भाषा हो सकती है? अगर हो सकती है तो फिर ऐसे संत भाई मुबारक सबको।
ठीक है, ओके, प्रेम शुक्ला जवाब, प्रेम शुक्ला जवाब। पहले तो इनको योगी जी के संत होने पर ही शक है।
नहीं, ये तो नहीं नहीं। देखिए देखिए, एक तो गोरक्ष पीठाधीश्वर संत है कि नहीं, यह निर्णय जो है सुनील यादव जी नहीं ले सकते हैं। उसके लिए जो हमारे पास संत समाज है, और जब किसी का जो है पीठ, किसी पीठ पर संत का अभिषेक होता है तो संत समाज वो निर्णय लेता है।
मैं केवल यह कह सकता हूं कि असली संत इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल नहीं कर सकता जो हमको संतों के बारे में बताया गया या जो हम संतों के बारे में जानते हैं।
वो मुलायम सिंह यादव जी या अखिलेश यादव जी या सुनील यादव जी ये निर्णय नहीं ले सकते। एक दूसरा, कृपा करके सुन ले, कृपा करके सुन ले, कृपा करके सुन ले, कृपा करके सुन ले। देखिए, संत तो ऐसे होते हैं कि भृगु मुनि ने विष्णु जी को लात मारी थी तो क्या वो संत नहीं रह गए?
हम सुन रहे हैं, पूरा देश सुन रहा है।
दुर्वासा जी जो है शाप देते थे तो क्या उनके ऋषित्व में, उनके मुनित्व में किसी प्रकार की कमी आ गई? तो कृपा करके ऋषियों, मुनियों, संतों का की परंपरा सुन ले। और दूसरा, आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी ने किसी की जात के खिलाफ, किसी के गोत्र के खिलाफ, किसी के नस्ल के खिलाफ किसी प्रकार का कोई बयान नहीं दिया है। हाँ, निश्चित तौर पर स्पष्ट वक्ता है वो। अगर कोई सांप्रदायिक कृत्य करेगा तो उसकी सांप्रदायिकता के विरुद्ध, विकृत सांप्रदायिकता के विरुद्ध उनको बोल शंखनाद करने का उनका पूरा अधिकार है।
अच्छा, उनको अधिकार है पिछड़ों का आरक्षण छीनने का? है अधिकार उनको? उनको अधिकार है दलितों का
पिछड़ों का रक्षण छीना ही नहीं तो देखिए, आपको पता ही नहीं
जी।
उत्पीड़न करने का?
है कि गोरक्ष पीठाधीश्वर जो है वो सबसे अधिक उनके उनके प्रति आस्था रखने वाले पिछड़े समाज।
नहीं, क्या बात कर रहे हैं, थोड़ी तैयारी के साथ आया करिए।
फिलहाल Ye Desh Hai Hamara में इतना ही, लेकिन लाख टके की बात यह है कि वोट बैंक की राजनीति इस देश में अरसे से चलती आई है, लेकिन खुल्लम खुल्ला खेल गत वर्षों से खेला जा रहा है। लेकिन जनता जनार्दन यानी आप बेहद समझदार हैं, आप निर्णय बड़ी समझदारी से लेते हैं, अपना वोट व्यर्थ नहीं जाने देते। नमस्कार, शुभ रात्रि, जय हिंद।